Hello everyone, welcome back to Topper Brains. आज new chapter number two, The Two Sculptors को हम लोग पढ़ने वाले हैं। इस चैप्टर का थीम है art and culture. Two sculptors. तो हम लोग पहले मीनिंग जानेंगे, स्कल्प्टर्स का मीनिंग क्या होता है, स्कल्प्टर का मीनिंग क्या है। एक वर्ड है स्कल्पचर्स और एक है स्कल्प्टर, दोनों दो वर्ड अलग-अलग है। हम लोग इसका मीनिंग को यहाँ से जान लेंगे। A sculpture is a statue, it is made of clay, stone, wood और मेटल। ठीक है, स्कल्पचर्स किसको बोलते हैं? स्कल्पचर्स बोलते हैं मूर्तियों को, स्टैचूज को, जो मूर्ति होते हैं, जो कि पत्थर के बने होते हैं, जो कि मिट्टी के बने होते हैं, जो कि वुड लकड़ी का बना होता है या मेटल का बना होता है, तो उनको स्कल्पचर्स कहते हैं, मूर्तियों को। ठीक है, स्कल्पचर्स का स्पेलिंग देखो, S C U L P T U R E S. ठीक है, और इनको बनाने वाले लोगों को स्कल्प्टर्स बोलते हैं। People who make sculptures are called sculptors. इसका स्पेलिंग देखो, S C U L P T O R S, ters है इसमें। ठीक है, और sculptures are made of famous people और to decorate buildings and public places. Sculptures को क्यों बनाया जाता है? ताकि वो स्कल्पचर्स हमेशा फेमस पीपल का, बहुत ही पॉपुलर लोग जो होते हैं हमारे देश के, हमारी दुनिया के जो पॉपुलर लोग होते हैं, उनके स्कल्पचर्स, उनकी मूर्तियां बनाई जाती हैं। और बिल्डिंग्स को डेकोरेशन करने के लिए भी पब्लिक प्लेसेस में या फिर बिल्डिंग को डेकोरेशन करने में भी इन इस तरह के मूर्तियों को बनाया जाता है। A famous sculpture we can see on our bank notes. हमारे पास जो नोट्स होते हैं, हमारे पास जो रुपया होता है, नोट होता है बैंक का, उसमें भी एक स्कल्पचर्स हो, स्कल्पचर है। The lions from the pillars of Ashoka, उसमें एक लायन जो है, लायंस दिया हुआ, लायंस का पिक्चर दिया हुआ है, जो कि लिया गया है कहाँ से? From the pillars of Ashoka, जो कि एक स्कल्पचर है, है ना, मूर्ति है। तो चलिए हम लोग इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। स्कल्प्टर का मीनिंग आपको पता चल गया और स्कल्पचर्स का मीनिंग पता चल गया। ठीक है, तो चैनल पे अभी तक आप अगर आए हैं और सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पे आपको सारे सॉल्यूशंस मिलेंगे, क्वेश्चन आंसर्स मिलेंगे, बुक का एक्सरसाइज सॉल्यूशन भी मैं प्रोवाइड करता हूँ। इस वीडियो के एंड में इस चैप्टर का आपको क्वेश्चन आंसर्स और ग्रामर पार्ट का भी लिंक मिल जाएगा। तो ये आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा, इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और दोस्तों को शेयर भी कीजिए। और पेरेंट्स और टीचर्स से मेरा रिक्वेस्ट रहेगा कि आप लोग अगर सक्षम हैं और चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं, मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं, तो डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन बटन का ऑप्शन है, ज्वाइन बटन को क्लिक कीजिए, मिनिमम फ़ी पे करके आप मुझे सपोर्ट कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस बहुत ही शानदार पोएम, शानदार सा ये स्टोरी है, सॉरी पोएम मैं बोला, ये स्टोरी बहुत ही अच्छा है और बहुत अच्छा इसमें लेसन मिलता है, सीख मिलता है, जो बच्चों को सीखना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए स्टार्ट कर देते हैं इस स्टोरी को। Read this story about two friends with different qualities.
इस, ये जो स्टोरी है, इस स्टोरी में दो फ्रेंड्स होते हैं, दो मित्र होते हैं, दोस्त होते हैं और दोनों के पास डिफरेंट क्वालिटीज़ होते हैं। दोनों का जो गुण होता है, दोनों का जो नेचर होता है वो अलग होता है, क्वालिटीज़ दोनों का अलग होता है, मतलब गुण। तो देखते हैं क्या अलग होता है। आप लोगों का भी दोस्त होगा, सारे दोस्तों का क्वालिटीज़ अलग-अलग होते होंगे, है ना। उसी तरह से वंस अपॉन अ टाइम, एक बार की बात है, there lived a king, kind king. There lived a kind king. एक समय की बात है, एक दयालु राजा हुआ करता था, रहता था। His subjects loved him very much. और राजा का जो प्रजा था, राजा के किंगडम में जो लोग रहते थे, जिनको सब्जेक्ट्स बोला जाता है, राजा के जो लोग थे वो राजा को बहुत पसंद करते थे, बहुत प्यार करते थे। In his kingdom there live two sculptors. और उनके किंगडम में, उनके राज में दो स्कल्प्टर्स रहते थे, मतलब मूर्ति बनाने वाले लोग, ठीक है। They were called Chandra and Lakshman. और एक का नाम था चंद्र एंड दूसरा का नाम था Lakshman. The king like their work and was very fond of them. तो राजा को उनका काम बहुत पसंद आया और वो उनको मिलना चाहते थे, उनका काम को बहुत पसंद करते थे वो। One day the king decided to arrange a competition to find out the better artist. एक दिन राजा ने डिसाइड किया एक कंपटीशन अरेंज करने का, एक प्रतियोगिता अरेंज करने का डिसाइड किया राजा ने, और इसलिए किया ताकि वो बेटर आर्टिस्ट कौन है वो चुन पाए। स्कल्प्टर्स, जो दो स्कल्प्टर्स थे उनमें से बेटर आर्टिस्ट कौन है, सबसे अच्छा कलाकार कौन है, वो ढूँढने के लिए उन्होंने एक प्रतियोगिता अरेंज किया। चंद्रा वॉज वेरी मीन। वो जो चंद्रा नाम का जो स्कल्प्टर्स था, स्कल्प्टर था, वो बहुत मीन था। मीन का मतलब जिसका मन साफ ना हो, जिसका दिल साफ ना हो, जो नीच प्रकृति का व्यक्ति हो, ठीक है। वो कौन था? वो चंद्रा था। I have to defeat Lakshman somehow, he thought. और ये चंद्र जो है, ये क्या सोचा? ये सोचा क्या कि मुझे तो लक्ष्मण को किसी भी हाल में डिफीट करना है, लक्ष्मण को किसी भी हाल में हराना है। So just before the day of competition he went to Lakshman and said, please lend me your tools, I can not find my tools at home. तो ये चंद्र ने क्या किया, कंपटीशन के ठीक एक दिन पहले, so just before the day of, just before the day of the competition, competition का जो दिन था उसके जस्ट एक दिन पहले वो क्या किया, लक्ष्मण के पास गया और बोला कि तुम मुझे अपना टूल्स उधार दो, मुझे कुछ समय के लिए ज़रूरत है, तुम अपना टूल्स जो है मुझे उधार दो। I cannot find my tools at home, मुझे अपना टूल्स मिल नहीं रहा है घर पे। तो ये जो चंद्रा है ये बहुत खुरपाती दिमाग का है, ये सोच रहा है कि कैसे करके मैं जीतूं। वो क्या किया, उसका टूल्स को ले लिया, मांग लिया। किसका टूल्स को? लक्ष्मण के टूल्स को। Laxman was a kind man, Laxman बहुत दयालु इंसान था और बहुत अच्छा इंसान था। ही ग्लैडली, ग्लैडली मतलब खुशी खुशी, he gladly gave his tools to Chandra. वो बहुत ही खुशी खुशी चंद्रा को अपने टूल्स, अपने जो औजार थे, जिन औजार को यूज़ करके वो मूर्ति बनाते थे, वो चंद्रा को दे दिया। Chandra use to use the tools so रफली that they soon became blunt. Chandra ने क्या किया, वो इतना रफली यूज़ किया उनके टूल्स को, इतना ख़राब तरीके से टूल्स को यूज़ किया कि वो टूल्स जो है वो पूरा ब्लंट हो गया, मतलब उसका जो तेज़ था वो ख़त्म हो गया, धार जो था उसका ख़त्म हो गया, एकदम मतलब ब्लंट हो गया, उसका तेज ख़त्म हो गया। The next day Chandra and Laxman reach the king's court. और अगले दिन चंद्र और लक्ष्मण दोनों स्कल्प्टर थे और दोनों राजा के दरबार में पहुँचे, किंग्स के कोर्ट में पहुँचे, मतलब राजा के दरबार में पहुँचे। Chandra quickly return the tools to Laxman. Chandra ने क्या किया, तुरंत चालाकी से चंद्रा ने क्या किया, चा-, चंद्रा वही है जो बहुत चालाक है, जो गलत सोचता है, सोचता है कि मैं कैसे भी करके लक्ष्मण को हराऊंगा, और उसका वो टूल्स को उसने उधार ले लिया था और उसको ब्लंट कर दिया, उसको ख़राब तरीके से यूज़ करके उसका धार को ख़त्म कर दिया। और चंद्रा ने क्या किया, कोर्ट में पहुंचते ही, दरबार में पहुंचते ही चंद्रा ने तुरंत क्विकली अपने टूल्स को लक्ष्मण को दे दिए कि लो भाई लक्ष्मण, तुम्हारे टूल्स जो मैंने कल लिए थे ये रख लो, क्योंकि उसको पता था अभी कंपटीशन शुरू होने वाला है और मैंने उसका टूल्स, उसका उनके टूल्स को ख़राब कर दिया, ब्लंट कर दिया। अब लक्ष्मण जो है अच्छे से कंपटीशन में ड्र-, ये नहीं कर पाएगा, मूर्ति नहीं बना पाएगा। Laxman was shocked to see his tools. Laxman को बहुत झटका लगा अपने टूल्स को देख करके। अरे किसी को भी लगेगा, उसके टूल्स को उसने ख़राब कर दिया गलत तरीके से यूज़ करके। I think I should withdraw from the competition, thought Laxman. और लक्ष्मण ने ये तक सोच लिया कि मुझे ऐसा लगता है कि मुझे इस कंपटीशन से विड्रॉ कर लेना चाहिए। विड्रॉ कर लेना मतलब अपना नाम वापस ले लेना चाहिए, कंपटीशन में मैं मुझे उतरना ही नहीं है, ऐसा वो सोचा। क्यों सोचा ऐसा? क्योंकि उसने देखा कि उसका जो टूल्स है वो तो पूरे ख़राब हो गए, अभी वो मूर्ति कैसे बनाएगा, कंपटीशन कैसे करेगा, उसके पास तो टूल्स ही ख़राब हो गए। वो, अम, चंद्रा ने उसके टूल्स ख़राब कर दिए। चंद्रा ने जानबूझ करके किए, वो इसलिए किया क्योंकि लक्ष्मण हार जाए।
But it was too late. Laxman भले ही ऐसा सोचा कि मैं विड्रॉ कर लेता हूँ कंपटीशन से, लेकिन काफ़ी देर हो चुका था। You have to make a bust of the king, announce the herald. वहाँ का जो सेनापति टाइप का जो इंसान होता है, सेनापति या कोई चार्ज में जो इंसान रहता है राजा के अंडर में, वो अनाउंस किया। राजा का जो ऑफिशियल है, जिसको शायद सेनापति ही बोलते हैं उसको, सेनापति मान लो, सेनापति जो था वो उसने अनाउंस किया राजा के दरबार में कि आप लोग को राजा का सर को बनाना, बस्ट को बनाना है, द हेड और फेस ऑफ स्कल्पचर। बस्ट का मतलब हेड का पार्ट। आपको मूर्ति बनाना है तो मूर्ति में क्या बनाना है, राजा के हेड को बनाना है, ठीक है, ऐसा ऑर्डर दिया। But you, but you two will have to exchange your tools. लेकिन आप दोनों को, चंद्रा और लक्ष्मण को आपस में अपने टूल्स को एक्सचेंज कर लेना है। अरे तेरी के, ये क्या हो गया। अब उसका दिमाग घूम गया चंद्रा का। अब चंद्रा सोच रहा होगा कि अरे ये तो एक्सचेंज करने के लिए बोला और मैंने तो उसका टूल्स को ख़राब कर दिया है और लक्ष्मण के हाथों में दे भी दिया। अभी लक्ष्मण का जो ख़राब हुआ टूल्स है वो मेरे हाथों में आएगा क्योंकि राजा का ऑर्डर है एक्सचेंज करने का। अब तो फंस गया। A sculptor can work best with his own tools. एक मूर्तिकार, एक जो कलाकार स्कल्प्टर जो होता है वो अपने टूल्स के साथ बहुत अच्छा काम करता है। A great sculptor is one who can work with someone else tools. और एक महान स्कल्प्टर वही होता है जो दूसरे किसी के टूल्स को यूज़ करके भी बहुत अच्छा काम कर दे, बहुत अच्छा मूर्ति बना दे। ऐसा वो कहा राजा के जो कोर्ट में वो जो सेनापति है उसने कहा। Chandra was shocked to hear this. Chandra को तो शॉक लगा ही ये सुन करके, क्योंकि उसने तो उसका टूल्स को बदली कर दिया, उसको दे दिया खराब करके। अब तो उसको बदली करना है, उसके टूल्स उसके पास आएगा, इसका टूल्स उसके पास जाएगा। Laxman quickly took Chandra's tool. Laxman ने भी बहुत जल्दी चंद्रा के टूल्स को ले लिया and gave him his tool, और अपने टूल्स को चंद्रा को दे दिया। अब चंद्रा को समझ में आने लगा कि उसने क्या गलती किया है। Using Chandra's tools Laxman carved his sculpture easily. Chandra के टूल को तो कुछ भी नहीं हुआ था, चंद्रा तो वो खराब आदमी जो था, खराब स्कल्प्टर जिसका दिल बुरा था, जो बुरा सोचता था, तो चंद्रा का टूल्स तो न्यू था, अच्छा था, तो चंद्रा का टूल्स चला गया लक्ष्मण के पास एक्सचेंज होके, और लक्ष्मण का जो खराब टूल्स था वो चला गया चंद्रा के पास। लेकिन लक्ष्मण का जो टूल्स खराब हुआ था वो किसने किया था? चंद्रा ने ही किया था, रफली यूज़ करके। अब चंद्रा के पास वो खराब टूल्स वापस आ गया।
है ना। और चंद्रा अच्छे टूल्स से बहुत, सॉरी, लक्ष्मण ने अच्छे, लक्ष्मण ने वो अच्छे टूल्स के साथ, टूल्स को, चंद्रा के टूल्स को यूज़ करके अच्छा मूर्ति बनाया, स्कल्पचर्स को अच्छा बनाया, इजीली बनाया। But Chandra could not work with Laxman tools, लेकिन चंद्रा जो है लक्ष्मण के टूल्स को यूज़ करके अच्छा काम नहीं कर पाया, क्योंकि लक्ष्मण का जो टूल्स था वो ब्लंट हो चुका था, ख़राब हो चुका था, और वो ख़राब करने वाला कोई और नहीं, चंद्रा खुद ही था। चंद्रा के पास ही पहुंच गया। ठीक है, ये देखो यहाँ पे मूर्ति को बनाया गया, ये है राजा साहब, और राजा साहब का मूर्ति को ये देखो ये लोग बनाए है ना, सिर्फ हेड का पार्ट है। ओह what a fool I have been, अरे भाई क्या कितना बड़ा बुड़बक बन गए हम। ऐसा कौन बोल रहा होगा? ऐसा चंद्रा ने कहा खुद को। अरे भाई ओह कितना बड़ा बुड़बक बन गए हम, कितना बड़ा बेवकूफ़ बन गए। What a fool I have been, I have been punished for being mean. मुझे सज़ा मिल गया मेरे नीचता का, मुझे सज़ा मिल गया मेरे गलत काम का। चंद्रा को ये एहसास हो गया। थॉट चंद्रा, चंद्रा ने ऐसा सोचा। Laxman won the competition easy, Laxman ने कंपटीशन को, प्रतियोगिता को बड़े ही आसानी से जीत लिया। The king rewarded him well, राजा ने उसको इनाम भी दिया। किसको? लक्ष्मण को। Chandra lost because of his folly and jealousy, Chandra अपने गलत काम के वजह से और जलन भावना के वजह से हार गया। तो चंद्रा को ये एहसास हुआ कि गलत काम करने का नतीजा हमेशा गलत होता है। तो बच्चों इस चैप्टर से हम लोगों को क्या सीख मिलता है? इस चैप्टर से ये सीख मिलता है कि हम लोगों को कभी गलत रास्ता नहीं अपनाना चाहिए, कभी भी सक्सेस पाने के लिए, कभी भी जीतने के लिए। अगर चंद्रा ने ये काम नहीं किया होता, ब्लंट नहीं किया होता उसके टूल्स को, तो अभी उसके पास अच्छा टूल्स आया होता और वो अच्छा किया होता, हो सकता है वो जीत भी गया होता, है ना, फेयर कंपटीशन होता। लेकिन ये फेयर नहीं हुआ, अनफेयर हुआ। तो ये चीज़ हम लोगों को नहीं करना चाहिए। टीचर्स, पेरेंट्स से मेरा रिक्वेस्ट रहेगा कि बच्चों को ज़रूर सिखाइए कि कभी भी गलत रास्ता को वो ना चूज़ करे सक्सेस पाने के लिए, हमेशा सच का साथ दे, सच के साथ रहे। और इस चैप्टर का क्वेश्चन आंसर वगैरह अभी आपको मिल जाएगा, ऊपर डिस्क्रिप्शन, ऊपर लिंक, लिंक आपको मिल रहा होगा आई बटन पे, और डिस्क्रिप्शन में आप जब क्लिक करेंगे तो वहाँ भी मैं लिंक प्रोवाइड कर रहा हूँ। चलिए मिलते हैं इसके क्वेश्चन आंसर वीडियो में।